हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में चिकन चीज़ रोल बनाने की रेसिपी। इसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ज़्यादा यमी बनती है और बनाने में बिल्कुल आसान है। तो एक बार इसे कैसे बनाना है ज़रूर देखें और इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर वालों में सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए फिर बिना देर की रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं और सीख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले हमें कुछ हरे मसाले चाहिए, जिसमें मैंने एक मुट्ठी हरा धनिया, एक मुट्ठी पुदीना लिया हुआ है, छः सात पीस लहसुन की कलियाँ ली हुई हैं मैंने, पाँच छः पीस हरी मिर्चें और एक पूरा लेमन लिया हुआ है। अब यहाँ पे ग्राइंडर जार लिया है मैंने और इसमें मैं लहसुन की कलियाँ, जो हरी मिर्चें हैं वो वॉश कर कर रखी हुई ये धनिया और पुदीना दोनों डाल रही हूँ मैं, और इसके साथ ही इसमें नींबू का रस डाल दूँगी। लेमन जूस डालने से इसका कलर एग्जैक्ट ग्रीन रहेगा और पिसने के बाद भी ये काला नहीं पड़ेगा। और इसको ग्राइंड कर लीजिए। अब यहाँ पे मैंने 500 ग्राम चिकन लिया हुआ है, जिसको मैंने ग्राइंड कर इसका बारीक कीमा बना लिया है। बिल्कुल पिसा हुआ होना चाहिए ये, इस तरह का जैसे मैं दिखा रही हूँ। अब इसमें कुछ मसाले डालिए। तो एक छोटे चम्मच भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर, आधे छोटे चम्मच काले मिर्चों का पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच नमक, चाट मसाला पाउडर एक छोटे चम्मच डाल रही हूँ मैं, और साथ में गरम मसाला पाउडर मैं यहाँ पे हाफ टी स्पून ऐड करूँगी। बहुत अच्छा चटपटा टेस्ट देने के लिए चाट मसाला यहाँ पे डाली है मैंने, प्लस हरी मिर्चें भी हैं जो इसको अच्छा चटपटापन देंगी। बाकी हरी मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा। और अब यहाँ पे ये जो हमने हरा मसाला तैयार किया था ना, ये पूरा डाल देना है। ये जो ग्रीन पेस्ट हम रेडी करेंगे ये इसी वक्त इसमें डाल दीजिए और डालकर हाथों से अच्छे से मिला दीजिए। क्योंकि ये पेस्ट है, थोड़ा सा मैंने पानी डाला था उसको ग्राइंड करने के लिए, तो ये इस तरह का होता है, इसीलिए यहाँ पे बाइंडिंग एजेंट भी डालेंगे। तो कॉर्नफ्लावर मैंने ली है दो बड़े चम्मच और इसको यहाँ पे डाल दे रही हूँ। डालकर इससे बहुत अच्छी बाइंड पकड़ लेती है इसमें और बिल्कुल ही अच्छा मिक्स हो जाता है। इस तरह से जब ये कीमा रेडी हो जाए तो इसको आप फ्रिज में रख दीजिए पाँच मिनट के लिए, ठंडा हो जाएगा तो सेट हो जाता है। पाँच मिनट बाद में हाथों में तेल लगाइए और तेल लगाने के बाद में इसका एक इतना बड़ा पोर्शन लेना है और हाथों पे गोल घुमा लेना है। इसके साथ ही आपको एक प्लास्टिक शीट चाहिए होगी, कोई भी साफ शीट ले लीजिए और यहाँ पे इस तरह से इस पर रख कर आप इसको बड़ा कर लीजिए। ये जो प्लास्टिक शीट है ना, उसके ऊपर भी थोड़ा सा आप तेल लगा लीजिएगा जिससे ग्रीसी हो जाएगा और ये रोल बहुत अच्छा बनता है। और इस तरह से आप गोल घुमाते हुए इसको रोल कर लें, इसकी जो दोनों साइड्स हैं उनको भी दबा दें और इस तरह से इसके ऊपर गोल गोल घुमाते हुए फोल्ड कर लीजिए। बहुत ही ईजिली फोल्ड हो जाता है, या तो आप चाहें तो हाथों पे भी इसको बना सकते हैं। और इसी तरह से आपको सारे रोल बनाकर तैयार कर लेने हैं।
हर एक रोल में बीच में चीज़ स्टफ़ करनी है और इसी तरह से इसको फोल्ड कर कर रेडी कर लेना है।
अब इसके साथ में हमें नेक्स्ट स्टेप में चाहिए होगा ब्रेड क्रम्स, जिसमें हमें कुटी हुई मिर्चें और नमक डालनी है फ्लेवर के लिए, और इसको अच्छे से मिलाकर मिक्स कर कर साइड पे कर लेना है। बस मैंने पाँच छः पीस ब्रेड स्लाइसेस को क्रम्स बना लिया है और इसमें ये मसाले डाले हैं। साथ में एक अंडा लूँगी मैं और अंडे में काली मिर्चों का पाउडर आधे छोटे चम्मच, थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ कुटी हुई मिर्ची और नमक, और नमक डालकर अच्छे से फेंट लूँगी। और ये बाइंडिंग डिप भी रेडी है। अभी हमें एक एक रोल उठाना है और बहुत ही डेलिकेट सा है ये, तो इसलिए आप इसको ईजिली हैंडल करें और अच्छे से हैंडल करें केयर से।
और इसके बाद में डिप कर कर इसमें आप ब्रेड क्रम्स में डुबो दीजिए, कोट कर दीजिए। तो अभी क्या करना है, एक एक स्टेप हमें इसी तरह से फॉलो करना है, एक एक पीस लेनी है, डिप करनी है और फिर कोट कर देना है। तो बस इसी तरह से आपको हर एक रोल प्रिपेयर करना है। सबसे पहले डिप करनी है और फिर ब्रेड क्रम्स में कोट कर देना है और सारे को बनाकर आप चाहें तो मेक एंड फ्रीज़ कर सकते हैं और ऐसे भी इसको फ्राई करने से पहले 10-15 मिनट डीप फ्रीज में ज़रूर रख दीजिएगा। और उसके बाद में आपको तेल गरम कर लेनी है। जब अच्छा तेल गरम हो जाए तो इसमें एक एक कर कर आपको ये चिकन रोल डालना है। इससे ये थोड़ा कड़क हो जाता है, स्टिफ हो जाता है और फिर फ्राई अच्छा बहुत, फ्राई बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। इस तरह से चार पीस मैंने यहाँ पे इसमें डाली है और डालकर इसको एक साइड से सिकने देती हूँ। शैलो फ्राई कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे, इसीलिए आप इसको एक तरफ से चार पाँच मिनट तक सिकने दीजिए और जैसे ही इसका कलर थोड़ा बदलने लगेगा आप इसकी साइड को चेंज कर दीजिएगा। और एक साइड से बहुत खूबसूरत सा गोल्डन सा कलर आने लगा इसके ऊपर और ये बहुत अच्छा सिक भी रहा है। तो अब हमने सारी चेंज कर ली है इसकी साइड्स को और अब उल्टे साइड भी हमें इसी तरह का सुनहरा कलर आने तक इसको फ्राई कर लेना है। तो लगातार आप इसको अब यहाँ पे फ्लेम हाई करें और हाई फ्लेम पे तीन चार मिनट और फ्राई कर लीजिए, जिस तरह से ये बहुत अच्छा सिक जाएगा, अंदर तक पक जाएगा। और बीच बीच में आप क्या करें, हल्का हल्का इसकी साइड को टर्न करते रहें और इस तरह से सभी तरफ बहुत प्यारा सा कलर आ जाता है। अगर आप इसको डीप ऑयल में फ्राई करेंगे, क्योंकि मैं यहाँ पे शैलो फ्राई कर रही हूँ इसीलिए मैं इसको बीच बीच में इस तरह से साइड चेंज करती जा रही हूँ, जिससे हर तरफ पे कलर इवन सा आएगा और ये बहुत अच्छा सिक कर रेडी हो जाएगा। टोटल टाइम आपको मैं बताऊं अगर इसको सिकने का, तो पहले के चार पाँच मिनट लो मीडियम फ्लेम पे और देन चार पाँच मिनट आगे के हाई फ्लेम पे ये सिक गया है और बहुत प्यारा सा कलर आ चुका है, चिकन वगैरह सब सॉफ्ट हो चुका होगा और बहुत ही यमी डिलीशियस सा ये चिकन रोल हमारा तैयार है। जितना दिखने में ये खूबसूरत लग रहा है उतना ही खाने में लाजवाब होगा। तो एक बार रमज़ानों में इफ्तार पे ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा हेल्दी है, बहुत टेस्टी है और बहुत यमी है। बस इसको यमी और अपीलिंग बनाने के लिए, टेस्टी बनाने के लिए मैंने इसमें अंदर में चीज़ डाली है, जिसकी वजह से ये बहुत चीज़ी क्रीमी सा लगता है और बहुत अच्छा है। देखिए यहाँ पे ये मैंने तोड़ी और बिल्कुल अच्छे से चिकन सॉफ्ट हो गया और ये इसमें से मेल्ट होता हुआ चीज़ जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, रमज़ानों पे इफ्तार के टाइम पे इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक पीस में आपका पेट फुल हो जाएगा और आपको बहुत अच्छा फील होगा। तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर से मेरी आपको रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई इंटरेस्टिंग और बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.